Hello everyone, good morning to all of you. How are you? Hope so you all are very well. आज की वीडियो में हम टेनिस के टूर्नामेंट के बारे में पढ़ते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा tennis tournament. Tennis tournament में ये हमारे पास में 4 ग्रैंड स्लैम होते हैं। टेनिस टूर्नामेंट के ये हमारे पास में 4 ग्रैंड स्लैम होते हैं और चारों के चारों जो 2021 के अंदर 2022 के अंदर हुए थे, हमें दोनों के दोनों देखने हैं ग्रैंड स्लैम। आज की वीडियो में हम टेनिस टूर्नामेंट में हमारे पास में 4 ग्रैंड स्लैम हैं और चारों ग्रैंड स्लैम के बारे में हमें स्टडी करना है। इसमें हमारे पास में 4 ग्रैंड स्लैम है, वो हमारे पास में कौन कौन से हैं ये आते हैं। सबसे पहला है, अब आपको यहाँ से एक ट्रिक से याद रखना है। इसमें हमारे पास में 4 टूर्नामेंट हैं। अब यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनता है, क्वेश्चन बनेगा कि चारों जो टूर्नामेंट है उसको क्रम में लगाइए, या फिर सबसे पहले कौन सा होता है, सबसे बाद में कौन सा होता है, दूसरे नंबर पर कौन सा होता है, तो ऐसे करके तो आपको एक ट्रिक से याद रखना है। वो ट्रिक हमारी रहेगी अफवाह, अफवाह। ये आपको ट्रिक ध्यान रखनी है और इसी से ही हम अपने चारों के चारों ग्रैंड स्लैम करेंगे। हमारे पास में सबसे पहले हमारे पास में ग्रैंड स्लैम है, इसको हम अफवाह ऐसे ही लिख के छोड़ लेते हैं। नंबर 2 पे हमारे पास में आता है, नंबर 3 पे है हमारे पास में अफवाह, W और A। ये हमारे पास में हमारे चारों के चारों ग्रैंड स्लैम हैं। चारों में सबसे पहले जो आता है वो होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन। अब इस ऑस्ट्रेलियन ओपन को मैं जहाँ जैसे ही लिख रही हूँ आपको वैसे ही लिखना है। अब ऑस्ट्रेलिया है, अब यहाँ पे मैं इस ऑस्ट्रेलिया को AUS Australia, इसको मैं ऐसे लिखूं या फिर इसको ऐसे लिखूं, तो इसमें बात तो दोनों की एक ही है। तो जो भी मैं इंग्लिश में वर्ड यहाँ पे लिख रही हूँ तो उसको आप हिंदी में अपने आप ही आपको समझ लेना है कि ये हिंदी में ऐसे है। जो भी इंग्लिश है फिर हिंदी में बताने का जो मीनिंग जिसका निकलता है उसके हिसाब से तो मैं बताऊंगी, लेकिन वैसे इंग्लिश में लिख रही हूँ तो ये मत सोचना कि तो सिर्फ इंग्लिश में लिखा हुआ है। हमारे पास सबसे पहले आता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, ऑस्ट्रेलियन ओपन। जो दूसरा है वो हमारे पास में आता है फ्रेंच ओपन। जो तीसरा है वो हमारे पास में आता है विम्बलडन ओपन। जो चौथा है वो हमारे पास में आता है अमेरिकन ओपन।
इसी को हम यूएस ओपन भी बोलते हैं। तो ये हमारे पास में चारों के चारों ग्रैंड स्लैम हैं। तो यहाँ पे पूछा जाता है कि सबसे पहला ग्रैंड स्लैम कौन सा है, सबसे लास्ट में होने वाला ग्रैंड स्लैम कौन सा है। इसमें हमारे पास में आपको इस ट्रिक से याद रखना है कि जो टेनिस के टूर्नामेंट है वो चार टूर्नामेंट होते हैं और चार जो टूर्नामेंट है वो कौन कौन से होते हैं वो हमें अफवाह इस ट्रिक से याद रखना है। अफवाह में हमारे पास में सबसे पहले आता है वो ऑस्ट्रेलियन ओपन है, दूसरा है वो फ्रेंच ओपन है, तीसरा है वो विम्बलडन ओपन है और चौथा है वो हमारे पास में अमेरिकन ओपन है। यहाँ पे हमारे पास में आगे चल के हम देखते हैं चारों के चारों टूर्नामेंट के बारे में। सबसे पहले हमारे पास में हमने वही ट्रिक याद रखनी है। तो हमने ट्रिक कौन सी ली है? ये ट्रिक हमारे पास में है अफवाह। अफवाह तो अफवाह में ही हमें इनको खोल खोल के लिखना है। कैसे? सबसे पहले हमारे पास में आता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, ऑस्ट्रेलियन ओपन, दूसरा है फ्रेंच ओपन, तीसरा है विम्बलडन ओपन और चौथा है वो हमारे पास में आता है अमेरिकन ओपन। अमेरिकन ओपन। ये हमारे पास में चारों के चारों ग्रैंड स्लैम हैं। अब हमें सबसे पहले देखना है कि ये साल का सबसे पहला होता है, तो ये हमारे पास में शुरुआत इनकी कब कब हुई थी, इसमें हमें शुरुआत देखना है। पूछ जाता है कि किसकी शुरुआत किस टाइम पे की गई थी, किस सन में की गई थी, तो हमें सन देखना है। यहाँ पे जो हमारे पास में ऑस्ट्रेलियन ओपन है इसकी शुरुआत 1905 से हुई है। जो फ्रेंच ओपन है उसकी शुरुआत हमारे पास में 1891 से हुई है। जो विम्बलडन ओपन है इसकी शुरुआत 1877 से हुई है और जो अमेरिकन ओपन है उसकी शुरुआत 1881 से हुई है। तो आपको ध्यान रखना है कि किस टूर्नामेंट की शुरुआत कौन से सन में हुई है। आगे हम इसमें देखेंगे कि ये कब कब होते हैं, तो इनका जो समय है टूर्नामेंट होने का वो क्या क्या है। तो समय में हमारे पास में हमें देखना है कि जो हमारे पास में ऑस्ट्रेलियन ओपन है ये जनवरी में होता है। अब इसको मैं ऐसे लिख के छोड़ रही हूँ JNUARY, इसको मैं पूरी स्पेलिंग लिखूँ इसलिए इसका शॉर्ट फॉर्म में हम इसको देख रहे हैं। ये हमारे पास में जनवरी में होता है। जो फ्रेंच ओपन है वो हमारे पास में मई जून में होता है।
ये मई जून में होता है। जो विंबलडन ओपन है ये हमारे पास में जून जुलाई में होता है। तो आपको बताना है कि अभी हाल ही में कौन सा ओपन खत्म किया गया है। अमेरिकन ओपन है ये हमारे पास में अगस्त सितंबर में होता है। अब हमने ये देखा है कि कौन से टूर्नामेंट की का समय यानी कि इनका करवाने का समय कौन कौन सा होता है। तो आपको ऐसे ही एक टेबल बना लेनी है और उस टेबल के हिसाब से आपको याद रखना है। इसमें हमारे पास में समय के बाद में आगे आता है कि ये हमने इसमें इसका शुरुआत देख ली, किसकी शुरुआत कब हुई थी, समय देखा है। इसके बाद में हम देखते हैं कि कौन सा टूर्नामेंट किस जगह पे होता है। तो जो ऑस्ट्रेलियन ओपन है वो हार्ड कोर्ट के ऊपर खेला जाता है, ये हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। जो फ्रेंच ओपन है ये हमारे पास में क्ले कोर्ट यानी कि मिट्टी के ऊपर खेला जाता है, ये क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। जो विंबलडन ओपन है वो हमारे पास में ग्रास कोर्ट पे यानी कि वो घास पे खेला जाता है, ग्रास कोर्ट पे खेला जाता है। और जो अमेरिकन ओपन है ये हमारे पास में हार्ड कोर्ट पे ही खेला जाता है। अब यहाँ से हम पूरी की पूरी टेबल से हम ध्यान रख सकते हैं कि कौन सा जो हमारे पास में टेनिस टूर्नामेंट है वो किस समय पे हुआ है और कहाँ खेला जाता है। यहाँ से क्वेश्चन बन चुका है कि किंग ऑफ क्ले कोर्ट किसे कहते हैं या फिर क्ले कोर्ट के ऊपर कौन सा खेला जाता है, ग्रास कोर्ट के ऊपर कौन सा हमारा टूर्नामेंट होता है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि जो हमारे टूर्नामेंट हैं वो चार टूर्नामेंट, टेनिस के चार टूर्नामेंट होते हैं और चार टूर्नामेंट है, चारों चारों हमने देखा है। एक अफवाह नाम की हमने एक ट्रिक ली है और उसी से ही हमने अपने पूरे के पूरे टूर्नामेंट को खोल के रखे, कौन सा टूर्नामेंट कब होता है, इसमें हमने ये पूरा करने की कोशिश की है। हमारे पास में सबसे पहला आता है ऑस्ट्रेलियन ओपन है। ऑस्ट्रेलियन ओपन की शुरुआत 1905 में हुई थी। ऑस्ट्रेलियन ओपन जनवरी के महीने में ये खेला जाता है और ये हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है। जो फ्रेंच ओपन है वो 1891 में इसकी शुरुआत होती है, मई जून के महीने में ये इसका आयोजन करवाया जाता है। और जो फ्रेंच ओपन है वो मिट्टी के ऊपर ही क्ले कोर्ट के ऊपर ही खेला जाता है। आगे हमारे पास में है विम्बलडन। विम्बलडन की जो शुरुआत है वो 1877 में की गई थी। यहाँ से क्वेश्चन ये बना है कि जो टेनिस के टूर्नामेंट है या फिर जो ग्रैंड स्लैम है वो सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम कौन सा है? तो जो ये विम्बलडन है ये हमारा सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम है, सबसे पुराना यानी कि जिसकी शुरुआत सबसे पहले हुई है तो वही सबसे पुराना होगा। तो आपको ध्यान रखना है कि सबसे जो पुराना हमारा ग्रैंड स्लैम है वो हमारा विम्बलडन ओपन है। उसके बाद में हमने देखा अमेरिकन ओपन, इसकी शुरुआत 1881 में होती है और ये अगस्त सितंबर के महीने में इसका आयोजन करवाया जाता है और ये हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है। यहाँ से जो क्वेश्चन बनते हैं या तो उसका शुरुआत का बनता है कि ये कब इसकी शुरुआत हुई है, या फिर ये पूछा जाता है कि साल का सबसे पहला, यानी कि अफवाह से हमने याद रखना है कि जो साल का सबसे पहला टूर्नामेंट पूछा जाए तो हमारे पास में ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, और जो साल का सबसे आखिरी टूर्नामेंट पूछा जाए तो हमारे पास में अमेरिकन ओपन होता है। इसके बाद में हमने देखा है कि जो ये पूछा जाता है कि इसमें कौन सा किस कोर्ट पे खेला जाता है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि कौन सा कहाँ पे खेला जाता है। और अगर यदि ये पूछ लिया जाए कि सबसे पुराना कौन सा है तो सबसे पुराना हमारे पास में 1877 के अंदर विंबलडन ओपन की शुरुआत हुई है, ये हमारा सबसे पुराना है। अब हम 2021 में भी जो हमारे पास में कौन इनके विनर रहे हैं और 2022 में कौन विनर रहे हैं, तो ये भी हमें देखना है। Kavita good morning ma'am, good morning भाई। Sujal good morning, Vishal Yadav good morning. आगे हमने देखना है कि हमारे पास में चारों के चारों, तो हमें अब हमें देखना है 2021 के भी हम देखेंगे, क्योंकि अभी जो पीछे के जो पेपर बने हैं वो तो हमारे पास में 2021 के पूछे जाएंगे, और जो आगे हमारे पास में 2022 में आगे जो होने वाले पेपर हैं उनमें हमारे पास में 2022 के पूछे जाते हैं। तो जैसे मैं आपको करवा रही हूँ उसी के हिसाब से आपको याद रखना है, क्योंकि अलग अलग तो हमारे को ध्यान रहेंगे नहीं ये। तो हम देखते हैं सबसे पहले टेनिस टूर्नामेंट, यानी कि चारों के चारों जो ग्रैंड स्लैम है 2021 के ग्रैंड स्लैम ये हमें देखने हैं 2021 के। 2021 हम 2021 के भी पढ़ेंगे और 2022 के भी पढ़ेंगे। हमने चारों के चारों हमें वही ट्रिक बार बार में याद रखनी है, इसी से ही हमारे को ध्यान रहेगा। तो हमारी ट्रिक कौन सी है? अफवाह। अफवाह, इस ट्रिक से याद रखना है। हमेशा क्वेश्चन मेनली यहीं से ही बनता है कि सबसे पहला कौन सा है, सबसे लास्ट का कौन सा है। तो हम इसी के अकॉर्डिंग देखते हैं। सबसे पहले हम अपनी अफवाह ट्रिक को ही यहाँ लिख लेते हैं। सबसे पहले हमारे पास में 2021 के अंदर जो ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ था, यहाँ लिख लेते हैं हम ऑस्ट्रेलियन ओपन। ये हमारे पास में है ऑस्ट्रेलियन ओपन। दूसरा हमारे पास में आता है फ्रेंच ओपन। तीसरा हमारे पास में आता है विंबलडन ओपन और चौथा हमारे पास में है अमेरिकन ओपन। इसी को हम यूएस ओपन भी बोलते हैं, अमेरिकन ओपन। ठीक है, आगे हमारे पास में सबसे पहले हमें देखना है कि 2021 के अंदर मेल के अंदर कौन जीता था और फीमेल में कौन जीता था। ये हमारे पास 2021 के हैं, तो यहाँ पे हम मेंस सिंगल के अंदर कौन है और फीमेल के अंदर कौन है, तो आपको ऐसे ही याद रखना है कि मेल के अंदर कौन होगा। सभी के अंदर हमें मेल और फीमेल सभी देखने हैं कि मेल में कौन विजेता है और फीमेल में कौन विजेता है।
2021 में तो हम उनके उपविजेता भी, 2022 में हम उनके उपविजेता भी देखेंगे और 2021 में हमें सिर्फ और सिर्फ उनके विजेता को ध्यान रखना है। तो फ्रेंच में हमारे पास में मेल को मैं एम लिख के छोड़ रही हूँ और जो फीमेल है उसको मैं एफ लिख के छोड़ रही हूँ। तो आपको ध्यान रखना है कि मेल में कौन जीता है, फीमेल में कौन जीता है। अगर यदि किसी को पता है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो आप। ये हमारे पास में मेल का और ये फीमेल का। ऐसे ही हमें यहाँ देखना है मेल का और फीमेल का। ये हमारे पास में 2021 के है, ग्रैंड स्लैम 2021 के अंदर हमें देखना है कि कौन कौन जीते हैं। तो वैसे तो हमारे को ध्यान रहेगा नहीं, तो आपको ध्यान रखना है कि जो सबसे पहले तीनों के तीनों जो ओपन हैं ये हमारे पास में 2022 में भी हो चुके हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन भी 2022 में हो चुका, फ्रेंच भी हो चुका और विम्बलडन भी हो चुका। क्योंकि जो जुलाई 2022 है उसके अंदर अभी रिसेंटली ये खत्म हुआ है। अभी 12 जुलाई के बाद तक आज का जो टॉपिक है उसमें हम 12 जुलाई तक का जो भी विजेता रहे हैं उनको हम करेंगे। तो हमारे पास में सारे सारे विम्बलडन हैं। सबसे पहले हमारे पास में जो ऑस्ट्रेलियन ओपन है उसके अंदर ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021, तो आपको ऐसे ध्यान रखना है ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 के अंदर जो मेल विजेता रहा है वो कौन है, वो हमारे पास में है नोवाक जोकोविक। नोवाक जोकोविक। आपको ये भी बताना है कि ये हैं कहाँ से। अगर यदि किसी को पता है कि ये वाले कहाँ से हैं, ये वाले कहाँ से, आप बता सकते हैं। नोवाक जोकोविक हैं वो सर्बिया देश से हैं, सर्बिया। ये एक हार्ड टॉपिक है। वही बात है कि हम हमेशा उसी चीज को पढ़ने की कोशिश करते हैं जो हमारे को आसान लगती है, लेकिन आजकल एग्जाम में कंपटीशन इतना ज्यादा है कि एग्जामिनर भी इतने स्मार्ट तरीके से अपने एग्जाम को कंडक्ट करवाता है कि हम वहां पे जाके कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आसान चीजें तो हम हर कोई, हमारे जो भी कॉम्पिटिटर वहां पे बैठेगा तो आसान तो हर कोई करेगा, लेकिन हमें उनसे कुछ अलग करना है। अगर यदि आपको उनसे अलग करना है तो कुछ ना कुछ अलग पढ़ना भी पड़ेगा। सुरेंद्र राम राम जी, राम राम भाई। अब आगे हमारे पास में जो ऑस्ट्रेलियन ओपन है मेल का, वो नोवाक जोकोविक ने जीता है। ऐसे ही हमें याद रखना है कि जो फ्रेंच में जो मेल हैं उसके विजेता कौन रहे थे, ये भी हमारे पास में नोवाक जोकोविक ही रहे थे, नोवाक जोकोविक। इसके बाद में जो विम्बलडन ओपन है उसके विजेता हैं वो भी हमारे पास में नोवाक जोकोविक ही रहे थे। जो हमारे पास में ऑस्ट्रेलियन ओपन है तो आपको ऐसे ही ध्यान रखना है, यानी कि जो तीन ग्रैंड स्लैम है पहले उन तीनों को किसने जीता है, नोवाक जोकोविक ने 2021 के अंदर। तो आपको आप ऐसे याद रखोगे तो कंफ्यूज नहीं होगे, क्योंकि कुछ तो नाम ऐसे हैं और कुछ ही हमारे आउट ऑफ इंडिया से हैं, तो सभी के सभी हमारे को नाम ध्यान रखना मुश्किल हो जाता है। तो आपको ध्यान रखना है कि जो ग्रैंड स्लैम 2021 में है तीनों के तीनों पहले तीनों के तीनों नोवाक जोकोविक ने जीते हैं, और नोवाक जोकोविक है वो हमारे पास में सर्बिया देश से हैं। आगे हमारे पास में अमेरिकन ओपन आता है। अमेरिकन ओपन है वो डैनियल मेदवेदेव ने जीता है। इसमें जो मेल विजेता रहा है वो रहा है डैनियल मेदवेदेव, और ये रशिया देश से हैं, रूस से हैं। अभी तक हमारा 2022 के अंदर अमेरिकन ओपन नहीं हुआ है, तो हमें यही ध्यान रखना है कि डैनियल मेदवेदेव 2021 का, अगर यदि अमेरिकन ओपन पूछेगा तो 2021 का ही पूछेगा अब तक। इसमें जो मेल विजेता रहा है वो डैनियल मेदवेदेव रहे हैं। अब हमें फीमेल देखना है। फीमेल में जो हमारे पास में आपको याद कैसे रखना है कि जो ऑस्ट्रेलियन ओपन है उसके अंदर मेल में नोवाक जोकोविच, जो नोवाक जोकोविच हैं वो विजेता रहे हैं। तो फीमेल में ही इन्हीं के नाम के, जैसे कि नोवाक न से शुरू हुआ है तो ऐसे ही नाम से यहाँ पे फीमेल भी है, वो है नाओमी ओसाका। नाओमी ओसाका, ये आपको बताना है कौन से देश से हैं नाओमी ओसाका। देखो यहाँ पे भी नया आया है और यहाँ पे भी नया आया है, तो इन दोनों को कनेक्ट कर लेंगे कि जो ऑस्ट्रेलियन ओपन है उसके अंदर दोनों के दोनों नए के नाम से ही हैं। जो नाओमी ओसाका है वो जापान देश की है, वो जापान से है। आगे हमारे पास में हमने फ्रेंच ओपन देखना है। फ्रेंच ओपन में मेल के अंदर तो विजेता रहे हैं वो नोवाक जोकोविक हैं, लेकिन जो फीमेल है, फीमेल के अंदर जो विजेता है वो हमारे पास में है बारबोरी क्रिस्टिकोवा। बारबोरी क्रिस्टिकोवा, ये हमारे पास में फीमेल सिंगल्स की विजेता रही हैं। आगे हमारे पास में आता है विंबलडन ओपन। विंबलडन ओपन के अंदर जो मेल सिंगल्स हैं उसके विजेता नोवाक जोकोविक रहे हैं और जो फीमेल है उसकी विजेता, फीमेल की विजेता एस्ले बाल्टी रही हैं, एस्ले बाल्टी। और जो बारबोरी क्रिस्टिकोवा है ये चेक गणराज्य की हैं, चेक गणराज्य। इसके बाद में जो हमारे पास में विंबलडन ओपन है उस 2021 के अंदर जो फीमेल की विजेता रही थी वो एस्ले बार्टी रही थी। और जो अमेरिकन ओपन है इसमें हमारे पास में जो फीमेल की विजेता रही है वो हमारे पास में है एम्मा रादुकानु, एम्मा रादुकाना, और ये ब्रिटेन से हैं, ब्रिटेन से हैं। तो ये हमने देख लिया 2021 के। तो 2021 के आपको ऐसी ही टेबल के साथ में याद रखना है। 2021 में हमारे पास में ग्रैंड स्लैम हुए हैं, चारों ग्रैंड स्लैम में से ये वाला तो हमें 2022 में भी याद रखना है क्योंकि 2022 में अभी तक हुआ नहीं है। सबसे पहले हमने देखा है कि ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 के अंदर मेल में विजेता नोवाक जोकोविक रहे हैं और फीमेल में नाओमी ओसाका रही हैं। फ्रेंच ओपन में मेल के अंदर नोवाक जोकोविक विजेता रहे हैं और जो फीमेल है उसके अंदर बारबोरी क्रिस्टिकोवा विजेता रही हैं। जो विंबलडन ओपन है उसके अंदर मेल के अंदर नोवाक जोकोविक विजेता रहे हैं, जो फीमेल है उसके अंदर एस्ले बार्टी विजेता रही है। अमेरिकन ओपन है उसमें जो मेल है उसके अंदर डैनियल मेदवेदेव विजेता रहे हैं और जो फीमेल है उसके अंदर एम्मा रादुकाना विजेता रही है। आगे हमें देखना है 2022 के। अब हम 2022 के जो पहले तीन है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो ग्रैंड स्लैम 2022 टेनिस के टूर्नामेंट है ये, Grand slam 2022। 2022 में भी हमें वैसे याद रखना है। तो सबसे पहले हमारी ट्रिक कौन सी है? अफवाह। अब इसको बार बार लिखने का मेरा यही मकसद है कि जब हम बार बार इस चीज को लिखेंगे तो हमारे को याद रहेगा। और यहाँ पे हमारे को कंफ्यूजन यही होता है, तो बोलता है कि भाई चारों चारों जो टूर्नामेंट है उसको क्रम में लगाओ, पहला या फिर लास्ट वाला पूछता है, या फिर सबसे पहले शुरुआत किसकी हुई थी ये वाला पूछता है। तो आपको वही अफवाह वाली ट्रिक हमें लिखनी है। सबसे पहले हमारे पास में है Australian open, Australian open 2022, Australian open 2022। इसमें हमारे पास में ये हमें पता होना चाहिए कि ये साल का सबसे पहला, ये साल का सबसे पहला, साल का प्रथम टेनिस टूर्नामेंट है। साल का सबसे पहला टेनिस टूर्नामेंट है ऑस्ट्रेलियन ओपन। इसके बाद में साल का सबसे पहला है तो ये कब करवाया जाएगा? जनवरी के महीने में करवाया जाएगा। उसके बाद में इसकी शुरुआत कब होती है? इसकी शुरुआत 1905 में होती है। यहाँ से ये वाली बातें हमें ध्यान रखनी है। इसमें अब हमें 2022 के साल का सबसे पहला था, अब इसमें हमें मेल और फीमेल विजेता देखने हैं। हमारे पास में मेल में कौन जीतता है और फीमेल में कौन जीतता है। इसमें हमारे पास में ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 है, उसके अंदर जो मेल के विजेता हैं सुनील कुमार। डेली होती है क्या मैम? हाँ भाई, जो क्लास है वो डेली होती है, मेरी क्लास हमें डेली होती है। अब पता चल गया आपको, मेरी क्लास डेली होती है। और मैं आपको एक बात और बता देती हूँ कि मैं आपको टोटल स्टैटिक जो जीके है उसके टोटल 40 से 50 टॉपिक करवाऊंगी। उसमें से जहां पे भी हमारे जीके का पोर्शन 40 से 50 टॉपिक में जहां पे भी जीके का पोर्शन 25 से 30% रहता है, जैसे कि हम सेंटर के कोई एग्जाम देते हैं उसमें हमारी जीके आती है, वो हमारे पास में 25 क्वेश्चन आते हैं, तो वहां से हम अगर यदि इन टॉपिक को कवर कर लेंगे तो कम से कम 15 क्वेश्चन आपके जरूर ठीक हो जाएंगे। अगर यदि जहाँ पे भी जैसे कोई स्टेट का हमारा एग्जाम है, स्टेट में हमारा जैसे हरियाणा का एग्जाम है, हरियाणा के एग्जाम में हमारे जो जीके का पोर्शन रहता है वो हमारा 70 से 75% का रहता है, तो वहां पे हम कम से कम 30 से 40 क्वेश्चन यहाँ से कवर करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे हमारे पास में अब हम अपने टॉपिक पे आते हैं।
अच्छा टाइम पूछ रहे हो, टाइम यही होता है भाई, 10 से 11 के बीच में आपको क्लास मिलेगी, 10 से 11 के बीच में क्लास होती है। ये हमारे पास में हमें देखना है सबसे पहले ऑस्ट्रेलियन ओपन। जो ऑस्ट्रेलियन ओपन है 2022, उसके अंदर जो हमारे विजेता रहे हैं, मेल के अंदर जो विजेता हैं वो है राफेल नडाल। राफेल नडाल 2022 में, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में जो मेल विजेता है वो राफेल नडाल हैं। राफेल नडाल, इसके बारे में हमें ध्यान रखना है कि जो राफेल नडाल हैं वो अब तक 22 ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं। ये अब तक 22 ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं। इनके नाम, ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है राफेल नडाल का 22 ग्रैंड स्लैम जीतने का। इसके बाद में जो हमारे पास में जो फीमेल, इसके आगे हमें देखना है कि इनके जो उपविजेता रहे हैं, क्योंकि आजकल एग्जामिनर क्या करता है, हमारे पास में विजेता ना पूछ करके उनका उपविजेता पूछ लेता है। उपविजेता क्या पूछेगा कि भाई सुनील कुमार बहुत अच्छा करा रहे हो मैम। हाँ भाई बहुत अच्छा, अगर यदि आपको अच्छा लग रहा है तो आपको वीडियो को शेयर करना है, अपने और साथियों को जोड़ के लेके आना है ताकि हमें भी अच्छा लगे और आपको भी अपने कॉम्पिटिशन का पता चलेगा। हमारे पास में जो मेल है, मेल के विजेता राफेल नडाल हैं और इसमें हमें ध्यान रखना है कि इसके उपविजेता कौन रहेंगे। उपविजेता तो आजकल एग्जामिनर जैसे कि अब ये पूछे कि भाई हमारे पास में जो मेल के उपविजेता हैं वो हमारे पास में थे डैनियल मेदवेदेव। डैनियल मेदवेदेव। तो आपको याद रखना है कि जो हमारे पास में मेल है, मेल के विजेता हमारे पास में राफेल नडाल हैं और ये उपविजेता है वो हमारे पास में डैनियल मेदवेदेव हैं। आगे हमारे पास में फीमेल का देखना है हमें। आगे हमारे पास में आता है फीमेल, तो इसमें फीमेल विजेता कौन रही है? फीमेल विजेता ये हमारे पास में है मेल विजेता और ये हमारे पास में फीमेल विजेता। फीमेल विजेता है वो हमारे पास में एस्ले बार्टी। फीमेल विजेता कौन है? एस्ले बार्टी, एस्ले बार्टी, ठीक है। तो इसमें जो मेल ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 है उसमें मेल का विजेता राफेल नडाल है और जो फीमेल की विजेता है वो एस्ले बार्टी है। आगे हमें देखना है हमारे पास में, अच्छा यहाँ पे आपको ये जो इसकी फीमेल जो उपविजेता है वो भी ध्यान रखना है। फीमेल उपविजेता ये हमारे पास में देखो यहाँ पे भी डैनियल के नाम से आया है, यहाँ पे भी डैनियल के नाम से ही आएगा, डैनियल कोरलिना। जो डैनियल कोरलिना है वो फीमेल के अंदर उपविजेता रही थी। आगे हमारे पास में दूसरा हमारे पास में था फ्रेंच ओपन।
French open 2022। जो फ्रेंच ओपन 2022 है उसके अंदर भी हमें ध्यान रखना है कि ये हमारे पास में साल का दूसरा होता है, साल का दूसरा ग्रैंड स्लैम है, साल का दूसरा ग्रैंड स्लैम है। ये हमारे पास में क्ले कोर्ट के ऊपर खेला जाता है, ये क्ले कोर्ट पर खेला जाता है, क्ले कोर्ट यानी कि मिट्टी के ऊपर। आगे हमारे पास में आता है जो फ्रेंच ओपन है, इसके अंदर हमें वही विजेता देखने हैं कि मेल विजेता कौन है और फीमेल विजेता कौन है। ये हमारे पास में विजेता में हमें मेल देखना है और हमें फीमेल देखनी है। हमारे पास में जो फ्रेंच ओपन 2022 है उसके जो विजेता हैं वो तो हमारे पास में राफेल नडाल ही रहे हैं, राफेल नडाल। जो मेल विजेता है वो राफेल नडाल हैं। राफेल नडाल अब तक 22 जो ग्रैंड स्लैम वो जीत चुके हैं, इसलिए इनको किंग ऑफ क्ले कोर्ट बोला जाता है। तो आपको ध्यान रखना है, इनका एक उपनाम है, उपनाम क्या है? King of clay court, king of clay court. ये 36 साल के हैं, 36 ईयर ओल्ड। इसके बाद में हमें जो फीमेल है उसकी विजेता देखनी है। जो हमारे पास में फ्रेंच ओपन 2022 है, इसमें फीमेल की जो विजेता रही हैं वो रही हैं ईगा स्वेटेक, ईगा स्वेटेक। जैसा भी आपको नाम, जिस तरीके से भी आप नाम को याद रख सकते हो, आपको वैसे ही नाम को याद रखना। सुमन कंबोज, गुड मॉर्निंग भाई। अपने और साथियों को जोड़ के आपको रखना है ताकि आपको अपने कंपटीशन का पता चले। अगर यदि यहाँ से कोई और एक्स्ट्रा फैक्ट्स हैं आपको पता है तो वो उसको आप यहाँ पे शेयर कर सकते हैं, ठीक है। ये हमने देखा है कि फ्रेंच ओपन तो 2022 है, वो साल का दूसरा ग्रैंड स्लैम होता है। ये क्ले कोर्ट के ऊपर खेला जाता है और जो किंग ऑफ क्ले कोर्ट है वो राफेल नडाल को बोला जाता है। राफेल नडाल को क्यों बोला जाता है? क्योंकि इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। वर्ल्ड रिकॉर्ड क्या बनाया है? इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। और वर्ल्ड रिकॉर्ड किस चीज का बनाया है? 22 ग्रैंड स्लैम जीतकर। अब तक जो 22 ग्रैंड स्लैम जीतने का जो हमारे पास में नाम दर्ज करवा रखा है वो हमारे पास में राफेल नडाल का आता है, 22 ग्रैंड स्लैम।
22 ग्रैंड स्लैम जीत, ये हमारे पास में 22 ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं अब तक। आगे हमने देखना है विंबलडन ओपन। तो जो जुलाई है, अभी जुलाई में ही, अभी हमारे पास जुलाई चला हुआ है, जुलाई में हमें अभी देखा था कि जो हमारे पास में मई, जून और जुलाई के महीने में है वो विंबलडन होता है। अब हमें देखना है विंबलडन। अब इसको मैं विंबलडन को ऐसे लिखूं या फिर ऐसे लिखूं, बात तो वही रहेगी। Wimbledon, Wimbledon open 2022, Wimbledon open 2022। अब यहाँ पे हमें 2022 का देखना है, तो हमें पता होना चाहिए इसके बारे में। हम एक दो फैक्ट्स देख लेते हैं। वो फैक्ट्स हमारे क्या क्या हैं। सुमन कंबोज, बस कर भाई, क्या हुआ भाई, यहाँ पे लड़ाई झगड़ा कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ पढ़ना है। अगर यदि आपको सूर्य की तरह चमकना है तो आपको उसके लिए मेहनत भी करनी पड़ेगी। तो हमें देखना सबसे पहले Wimbledon open 2022, Wimbledon open 2022 है वो हमारे पास में आपको देखना है कि ये साल का तीसरा होता है, साल का तीसरा ग्रैंड स्लैम है, साल का तीसरा ग्रैंड स्लैम है, साल का तीसरा ग्रैंड स्लैम है। उसके बाद में इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1877 में। इसलिए ये सबसे पुराना, यहाँ से क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि टेनिस टूर्नामेंट में सबसे पुराना टूर्नामेंट कौन सा है, तो हमें ध्यान रखना है कि जो सबसे पुराना टूर्नामेंट है वो हमारे पास में विंबलडन ओपन आता है। तो 1877 में इसकी शुरुआत 1877 में होती है, तो सबसे पुराना ये हमारे पास में सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम है। इसके आगे हमारे पास में हमें ध्यान रखना है यहाँ से कि ये ग्रास कोर्ट के ऊपर ये खेला कहाँ पे जाता है, तो ये ग्रास कोर्ट पे खेला जाता है, यानी कि हरी घास पे खेला जाता है। ये हमारे पास में आपको ये बातें ध्यान रखनी है। और इसके अलावा आपको एक बात और ध्यान रखनी है, वो क्या रखनी है कि जो विंबलडन ओपन है ये 2021 में नहीं हुआ था। तो ये क्वेश्चन हमारे पास में पूछा जाएगा कि 2021 में हम अब तक ग्रैंड स्लैम के इतिहास में रद्द होने वाला, पहली बार ये रद्द हुआ तो रद्द होने वाला हमारे पास में कौन सा ग्रैंड स्लैम है, तो ये हमारे पास में 2021 में रद्द हुआ था, 2021 में रद्द हुआ। आपको ध्यान रखना है कि जो विंबलडन ओपन है वो 2021 में रद्द हुआ था, साल का तीसरा है, 1877 में इसकी शुरुआत होती है, ग्रास कोर्ट के ऊपर ये खेला जाता है, साल का तीसरा। हाँ भाई, साल का तीसरा होता है सुनील कुमार। आगे हमें देखना है कि इनके अंदर विजेता कौन कौन है। तो विंबलडन ओपन 2022 है, उसके अंदर Wimbledon open 2022। अब इसमें हमें विजेता देखने हैं और विजेता हमारे को मेल और फीमेल दोनों देखने हैं, मेल और फीमेल दोनों देखने हैं। ये हमारे पास में ग्रास कोर्ट पे खेला जाता है और ये अभी जुलाई, यानी कि ये अभी रिसेंटली जुलाई में खत्म हुआ है, तो ये जुलाई 2022 में हुआ है। अब जो 2022 में जो अगर यदि इस टॉपिक से अगर यदि कोई एग्जामिनर क्वेश्चन को उठाएगा तो वो यहाँ से क्वेश्चन जरूर बनेगा। तो मेल के अंदर जो विजेता रहे हैं वो रहे हैं नोवाक जोकोविक, नोवाक जोकोविक। और जो फीमेल है उसके अंदर जो विजेता रही हैं वो रही हैं हमारे पास में, ये हमारे पास में सर्बिया देश से हैं। आगे हमारे पास में कितने साल बाद हैं, ये कितने साल के बाद में ऐसे नहीं होता, ये हर साल हर प्रत्येक ईयर में ये कंडक्ट करवाए जाते हैं। आपको ध्यान रखना है कि हमारे पास में ये हर साल के अंदर होते हैं, ये प्रत्येक साल में होते हैं। नोवाक जोकोविक, हाँ, जो हमारे पास में विंबलडन ओपन 2022 है उसके विजेता नोवाक जोकोविक रहे हैं और नोवाक जोकोविक ने अब तक 21 ग्रैंड स्लैम जीते हैं, 21 ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं ये इनके नाम रिकॉर्ड है। आगे हमें हमारे पास में आता है कि इनके अंदर जो उपविजेता रहे हैं मेल के अंदर वो हमारे पास में रहे हैं। नए यहाँ पे भी नया आया और नए से ही हमें आगे ध्यान रखना है। इसके जो उपविजेता, पहले हम फीमेल को लिखने से पहले इसके उपविजेता देख लेते हैं क्योंकि उपविजेता से क्वेश्चन बनता है। तो हमारे पास में जो मेल का है विंबलडन ओपन उसका जो उपविजेता रहे हैं, उपविजेता हैं वो हमारे पास में हैं निक किर्गियोस, निक किर्गियोस। जो निक किर्गियोस हैं वो हमारे पास में मेल के विजेता रहे हैं। इसके आगे हमें फीमेल का देखना है। फीमेल जो हमारे पास में फीमेल विंबलडन ओपन 2022 जो फीमेल विजेता रही है वो हमारे पास में है एलिना रुबाकाना, एलिना रुबाकाना। और ये हमारे पास में कजाकिस्तान की हैं, कजाकिस्तान देश से हैं, कजाकिस्तान देश से हैं। तो हमें याद रखना है कि ये पहली पहली एशियन महिला ग्रैंड स्लैम विजेता हैं, ग्रैंड स्लैम विजेता हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि हमारे पास जो विंबलडन ओपन 2022 है इसके अंदर जो मेल है वो नोवाक जोकोविक विजेता रहे हैं, इसके जो उपविजेता हैं वो निक किर्जियोस हैं। उसके बाद में जो विंबलडन ओपन 2022 में जो फीमेल विजेता रही वो एलिना रुबाकाना विजेता रही हैं, ये कजाकिस्तान देश से हैं और ये पहली एशियन ग्रैंड स्लैम विजेता हैं। आगे हमारे पास जो फीमेल की जो उपविजेता आती हैं, यहाँ पे 2022 की फीमेल उपविजेता देखते हैं हम। फीमेल उपविजेता, जो फीमेल उपविजेता हैं वो हमारे पास में एलिना रुबाकाना। आगे हमारे पास में जो फीमेल की उपविजेता रही हैं वो हमारे पास में हैं, ये हमारे पास में पहली अफ्रीकन है, नाम मेरे को ध्यान नहीं आ रहा है, अगर यदि किसी को नाम का पता है तो बता सकते हैं। एशियन फर्स्ट, हाँ भाई ये एशियन फर्स्ट है, कजाकिस्तान देश से है, सही बता रहे हो। अगर यदि आपको किसी का नाम विंबलडन ओपन 2022 का मेरे ओस के नाम से है, ओंस, आगे मेरे को नाम ध्यान नहीं आ रहा वो नाम क्या है, ओंस के नाम से है ये। इसकी जो उपविजेता है वो हमारे पास में ओंस किर्जियोस के नाम से है, शायद जैबुअर हैं, ओंस जैबुअर, ओंस जैबुअर। इसकी जो उपविजेता रही हैं वो ओंस जैबुअर हैं। तो आपको यही याद रखना है कि जो विंबलडन ओपन 2022 है उसमें मेल के विजेता नोवाक जोकोविक हैं और जो फीमेल है उसकी एलिना रोबाकाना है। अब हमने आज जो ग्रैंड स्लैम पढ़े हैं उसके बारे में एक बार देख लेते हैं। हमने सबसे पहले क्या पढ़ा है कि आज का टॉपिक हमारा था टेनिस के टूर्नामेंट। टेनिस के 4 टूर्नामेंट होते हैं और उसको हमने ट्रिक से याद करने की कोशिश की। हमारे पास में जो टेनिस टूर्नामेंट की जो ट्रिक है वो कौन सी अफवाह है। अफवाह में हमने देखा है कि जो चार ग्रैंड स्लैम है उसमें हमारे पास में अफवाह में कौन कौन से हैं। एक तो हमारे पास में आता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, एक दूसरा आता है फ्रेंच ओपन, तीसरा आता है विंबलडन ओपन, चौथा आता है अमेरिकन ओपन। इसमें यहाँ से पूछा जाता है कि साल का सबसे पहला कौन सा है वो ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, साल का सबसे आखिरी कौन सा होता है वो हमारे पास में अमेरिकन ओपन होता है। आगे हमने देखा है, आपको ये वाली यहाँ से पूरी की पूरी टेबल को याद रखना है कि जो हमारे पास में ऑस्ट्रेलियन ओपन है वो हमारे पास में 1905 में इसकी शुरुआत हुई थी, जनवरी के महीने में होता है और हार्ड कोर्ट के ऊपर खेला जाता है। जो फ्रेंच ओपन है वो 1891 में इसकी शुरुआत होती है, मई जून के महीने में होती है, ये क्ले कोर्ट के ऊपर खेला जाता है। उसके बाद में जो विंबलडन है उसकी शुरुआत 1877 में हुई थी, ये सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम है और इसकी ये हमारे पास जून और जुलाई के महीने में आयोजन इसका करवाया जाता है और अभी रिसेंटली 2022 के अंदर यही वाला अभी खत्म हुआ है जुलाई 2022 में। इसके बाद में जो विंबलडन ओपन है वो ग्रास कोर्ट के ऊपर खेला जाता है, जो अमेरिकन ओपन है वो हमारे पास में हार्ड कोर्ट पे ही खेला जाता है। इसकी शुरुआत 1881 में हुई थी और इसको हम यूएस ओपन भी बोलते हैं, यूएस ओपन, इसका दूसरा नाम यूएस ओपन आता है, अमेरिकन ओपन या फिर इसको हम यूएस ओपन बोलते हैं। आगे हमने देखा है कि जो हमारे पास में ग्रैंड स्लैम 2021 के हैं, 2021 में हमारे पास में सिर्फ और सिर्फ मेल और फीमेल विजेता याद रखने हैं, क्योंकि अगर यदि कोई अभी एग्जाम बनेगा तो वो 2021 उठा सकता है। आपको ये बात ध्यान रखनी है कि 2022 के अंदर अमेरिकन ओपन अभी तक अमेरिकन ओपन का अभी तक आयोजन नहीं हुआ है, तो ये आपको 2021 वाला ही ध्यान रखना है। हमारे पास में जो 2000 ग्रैंड स्लैम 2021 के हैं उसमें ऑस्ट्रेलियन ओपन के जो विजेता हैं वो मेल के अंदर हमारे पास नोवाक जोकोविक रहे हैं, फीमेल के अंदर नाओमी ओसाका विजेता रही हैं। जो हमारे पास में फ्रेंच ओपन है उसके अंदर जो मेल के विजेता है वो नोवाक जोकोविक हैं और जो फीमेल की है वो बारबोरी क्रिस्टिकोवा है। जो विंबलडन ओपन है उसमें मेल के विजेता नोवाक जोकोविक रहे हैं और जो फीमेल के विजेता है वो एस्ले बाल्टी रही हैं। उसके बाद जो हमारे पास में अमेरिकन ओपन है उसके अंदर जो हमारे पास विजेता है मेल के वो डैनियल मेदवेदेव हैं और जो फीमेल की है वो एम्मा रादुकानु है। आगे हमने देखा है जो ग्रैंड स्लैम 2022 के, 2022 में ग्रैंड स्लैम ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 है, ये साल का पहला होता है, 1905 में इसकी शुरुआत होती है। मेल में राफेल नडाल विजेता रहे हैं और राफेल नडाल को हम किंग ऑफ क्ले कोर्ट बोलते हैं। क्यों? क्योंकि अब तक इन्होंने 22 ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं। तो आपको एक बात और ध्यान रखनी है, मैं यहाँ पे आगे नोट करवा देती हूँ। आपको याद रखना है कि अब तक सबसे पहले राफेल नडाल, जो राफेल नडाल हैं वो अब तक कितने ग्रैंड स्लैम जीत चुके, तो ये अब तक 22 ग्रैंड स्लैम जीत चुके। तो वर्ल्ड रिकॉर्ड किसके नाम है ग्रैंड स्लैम जीतने का, वो हमारे पास में है राफेल नडाल के नाम। उसके बाद में हमारे पास में दूसरे आते हैं नोवाक जोकोविक, नोवाक जोकोविच, इन्होंने अभी तक 21 ग्रैंड स्लैम जीते हैं। जो अभी विंबलडन ओपन हुआ है वो उनका 21वां ग्रैंड स्लैम है। तो अब तक जो दूसरे नंबर पे आते हैं वो हमारे पास में नोवाक जोकोविच आते हैं। तीसरे नंबर पर आते हैं रोजर फेडरर, रोजर फेडरर, इसके नाम 20 ग्रैंड स्लैम है। यानी कि सबसे पहले नंबर पर आते हैं राफेल नडाल, 22 ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं। दूसरे नंबर पर नोवाक जोकोविक आते हैं, 21 ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं। तीसरे नंबर पर रोजर फेडरर आते हैं जो कि 20 ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं। यहाँ पे हमने देखा था ऑस्ट्रेलियन ओपन के विजेता देख लिए और इनके उप विजेता हैं वो भी हमें ध्यान रखने हैं। आगे हमारे पास में हमें देखना है फ्रेंच ओपन इस साल का दूसरा होता है, क्ले कोर्ट पे खेला जाता है। इसमें जो मेल के विजेता है वो राफेल नडाल रहे हैं, राफेल जो इसमें फीमेल की विजेता रही हैं वो ईगा स्वेटेक रही हैं। आगे हमारे पास में है विंबलडन ओपन। विंबलडन ओपन है वो 2021 के अंदर ये रद्द हो गया था, साल का तीसरा होता है। ये सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम है और ग्रास कोर्ट के ऊपर खेला जाता है। आगे हमने देखा है विंबलडन ओपन। विंबलडन ओपन ये अभी जुलाई 2022 में खत्म किया गया है अभी। उसके बाद में इसमें जो विजेता रहे हैं वो नोवाक जोकोविक रहे हैं, ये सर्बिया देश से हैं। उसके बाद में इसमें जो विजेता रहे हैं वो निक किर्जियोस रहे हैं। इसकी फीमेल की जो विजेता रही हैं वो एलिना रुबाकाना रही हैं, ये कजाकिस्तान देश से हैं और पहली एशियन महिला ग्रैंड स्लैम विजेता हैं। इसकी जो विजेता रही हैं वो ओन्स जैबूर रही हैं और ओन्स जैबूर हैं वो हमारे पास में इनकी उपविजेता हैं। तो आज की वीडियो में हमने जितने भी ग्रैंड स्लैम हैं वो ग्रैंड स्लैम 2021 और 2022 दोनों को कवर करने की कोशिश की है।
एशियन फर्स्ट, हाँ भाई एशियन फर्स्ट है। तो आपको ये विंबलडन ओपन सारे सारे चारों के चारों जो टेनिस के टूर्नामेंट हैं उनको एक बार दो बार पढ़ के देखना है, इनको हाथ से लिखना है ताकि आपको अच्छे से याद हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से मेनली क्वेश्चन बनता ही बनता है, चाहे वो सेंटर का एग्जाम हो या फिर वो स्टेट का एग्जाम हो। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।